September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot Lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज जुलाई महीने का लास्ट डे है, अंतिम दिन है। <clears throat> तो आज मैं लास्ट रीडिंग कर रही हूँ जुलाई महीने के लिए। और आज की रीडिंग में जैसा कि आप जानते हो मैं कई दिनों से, अ, जो है रिक्वेस्टेड टॉपिक पर रीडिंग कर रही थी, अ, और मैं थर्ड पार्टी पर भी रीडिंग बहुत जल्दी लाने वाली हूँ, कुछ डिफरेंट तरीके से रीडिंग करने वाली हूँ, इसीलिए मैं टाइम ले रही हूँ। थर्ड पार्टी के लिए बहुत सारे रिक्वेस्ट मुझे आए हैं गाइस, ठीक है। तो इस पर मैं डेफिनेटली रीडिंग करूँगी अगले महीने, ठीक है। नेक्स्ट वीक मैं जो है थर्ड पार्टी पर रीडिंग करने वाली हूँ। तो आज महीने का लास्ट डे है और आज मैं रीडिंग कर रही हूँ जिसका टॉपिक है गाइस, JINKE BARE MAI AAP SOCH RAHE HO वो आपके बारे में सोच रहे हैं या किसी और इंसान के बारे में सोच रहे हैं या किसी और सिचुएशन के बारे में सोच रहे हैं या वो भी आपके ही बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। तो आज हम उनकी एनर्जीज़ को देखने की कोशिश करेंगे, उनके माइंड को पढ़ने की कोशिश करेंगे, उनकी थॉट्स को पढ़ने की कोशिश करेंगे कि उनके दिमाग में सोच आपके लिए चल रही है या किसी और चीज़ के लिए, किसी और सिचुएशन के लिए या किसी और इंसान के बारे में वो सोच रहे हैं आपके अलावा या आपके बगैर किसी चीज़ में वो इंटरेस्टेड है। तो इसी टॉपिक पर आज मैं रीडिंग कर रही हूँ। <clears throat> इससे पता चल जाएगा गाइस कि ये इंसान आपसे प्यार करता है या नहीं, या किसी मजबूरी का सताया हुआ इंसान है, है ना, किसी प्रेशर में आकर जो है ये इंसान आपसे दूर हुआ है, अभी भी वो आपसे प्यार करता है या नहीं, या करती है या नहीं, है ना, उनके मन में आपके लिए भावनाएँ हैं या नहीं। तो ये सारी चीज़ें आज की रीडिंग में हम क्लियर करने वाले हैं। तो किसी भी जो है, अ, किसी भी जेंडर के लिए रीडिंग होती है, टैरोट कभी जेंडर को स्पेसिफाई नहीं करता है, मेल फीमेल मैरिड सिंगल किसी के लिए भी रीडिंग हो सकती है। बस यहाँ पर <clears throat> ध्यान देना है कि रिलेशनशिप आपका किसी के साथ होना ज़रूरी है, यानी कि किसी के बारे में अगर आप सोच रहे हो तो वो इंसान क्या आपके बारे में सोच रहा है या किसी और के बारे में सोच रहा है, ठीक है। तो सिंपल सा टॉपिक है, थोड़ा सा मैंने इसे मॉडिफाई किया है, है ना, कि ज़रूरी है जानना गाइस, है ना, क्योंकि आप जिसका इंतज़ार कर रहे हो उनके मन में आपके लिए थिंकिंग होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैंने टॉपिक को मॉडिफाई किया है और आज जो अल्फ़ाबेट्स मैंने यहाँ पर रखे हैं वो अल्फ़ाबेट्स नाम के अक्षर का रखा हुआ है और उस इंसान का नाम का अक्षर आपको सेलेक्ट करना है जिनके बारे में आप सोच रहे हो, ठीक है। तो पहला जो पाइल है उसमें है B D F H J L N P R T V X और Z, B D F H J L N P R T V X और जेड, ये है हमारा पाइल नंबर वन। और पाइल नंबर टू में है A C E ji I K M O Q S U W और Y, A C E ji I K M O Q S U W और वाई। तो फटाफट से हो जाइए पॉजिटिव, पॉजिटिव एनर्जी में और कर लीजिए अपने पाइल को सेलेक्ट गाइस, ताकि आपको आपके सवालों का जवाब मिले और मुझे भी ऊपर वाले से गाइडेंस मिले ताकि मैं आपको गाइड कर सकूँ गाइस, ठीक है। सो I hope आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है guys. Let's start your reading with, uh, this black pile number one.
तो ये है pile number one, B D F H J L N P R T V X और जेड। पाइल नंबर वन जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है, चलिए सबसे पहले देखेंगे गाइस आपके पर्सन के लिए यूनिवर्स को क्या कहना है, यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस क्या है गाइस। जिनके बारे में आप सोच रहे हो, क्या वो आपके बारे में सोच रहे हैं या किसी और के बारे में सोच रहे हैं या किसी और सिचुएशन के बारे में सोच रहे हैं, देखते हैं गाइस। शेयरिंग, वाव, अबंडेंस और कॉम्प्रोमाइज, ये तीन कार्ड्स निकल कर आए हैं गाइज आपके लिए। पाइल नंबर वन बहुत खूबसूरत जो है गाइडेंस हमें भेजी है यूनिवर्स ने, हमें बहुत सच्चाई से जो है इनकी इनकी एनर्जीज हमें भेजी है। अबंडेंस है यहाँ पर, कॉम्प्रोमाइज़ है, शेयरिंग है यहाँ पर। तो आपको शायद पता चल जाना चाहिए क्योंकि कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर जो आया है कार्ड वो बहुत सारी चीज़ों को बयां कर रहा है। बहुत सारी चीज़ें हमें ईश्वर ने यहाँ पर बताई है कि इस इंसान की परिस्थिति कैसी है, सिचुएशन कैसा है, कैसा है इस इंसान का ज़िंदगी अभी जो चल रहा है, है ना, किस वजह से ये इंसान आपसे दूर हुआ है। बहुत सारा जो सच्चाई है वो बस इस एक कार्ड से समझ में आ चुका है कि कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी नंबर सिक्स यहाँ पर निकल कर आया है। तो हो सकता है कि नंबर सिक्स आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट हो, हो सकता है कि आपके पार्टनर और आपके साथ ये नंबर सिक्स जुड़ा हुआ हो किसी अंदाज में। तो इन कार्ड्स के बारे में मैं आपसे कुछ देर बाद डिटेल में बताऊंगी कि क्या है, क्या कहना चाहते हैं ईश्वर हमसे इन कार्ड्स के ज़रिए, ठीक है। सबसे पहले टैरोट से निकालेंगे, उसके बाद एक ही बार में मैं आपको रीडिंग बताऊंगी गाइज, ठीक है। चलिए देखते हैं टैरोट से क्या निकल कर आता है। जिनके बारे में आप सोच रहे हो, क्या वो आपके बारे में सोच रहे हैं या किसी और के बारे में सोच रहे हैं। अबंडेंस का कार्ड निकल कर आया है गाइज। बहुत जल्दी कुछ अच्छा आप दोनों के रिलेशनशिप में फ्यूचर में होने वाला है, ये तो नज़र आ चुका है गाइज, ठीक है। शेयरिंग का कार्ड आया है, <clears throat> पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं और प्रेजेंट को लेकर और पास्ट को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी आई है। <clears throat> जैसा कि मैंने आपसे कहा था कुछ देर पहले, है ना, कि कॉम्प्रोमाइज़ वाली एनर्जीज भी होती है। कभी-कभी लोग जो है दबाव में आकर, है ना, प्रेशर में आकर, जिम्मेवारियों के तले दबकर भी लोग कभी-कभी वो चीज़ें कर जाते हैं जो उनको करना नहीं होता है, you know. तो वही बात जो है यूनिवर्स ने हमें कॉम्प्रोमाइज़ के ज़रिए बता दिया है गाइस। कुछ चीज़ों को लेकर यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ डेफिनेटली हुई है पाइल नंबर वन।
या तो आपके साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, कॉम्प्रोमाइज़ करके आपके साथ रिलेशनशिप तोड़ा गया है, या किसी और के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा है इस इंसान को। JINKE BARE MAI AAP SOCH RAHE HO वो किसके बारे में सोच रहे हैं, किसके बारे में सोच रहे हैं? सेवन ऑफ सोर्ड्स, सेवन की एनर्जी देखिए, दो दो कार्ड सेवन की एनर्जी को लेकर निकले हैं। King of swords, six of pentacles, eight of wands, cool. Bottom में मैजिशियन की एनर्जी आई है गाइस, क्या बात है गाइस। हंड्रेड परसेंट अट्रैक्शन यहाँ पर आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है, बहुत ज़्यादा एक खिंचाव है आप दोनों के। आप दोनों ना एक दूसरे को बहुत ज़्यादा खींच रहे हो वाइब्रेशन के ज़रिए, मैनिफेस्टेशन के ज़रिए कह लीजिए, या फिर आप दोनों का रिलेशनशिप भी बहुत स्ट्रांग है। प्रॉब्लम तो मुझे नज़र आ चुकी है गाइस। देखिए ये यहाँ पर जो ऊपर तीन के का, तीन कार्ड्स है ना, ये तीनों ही आप दोनों के रिलेशनशिप की प्रॉब्लम है। किंग ऑफ सोर्ड्स आया है, सेवन ऑफ कप्स आया है, सेवन ऑफ सोर्ड्स आया है। तो प्रॉब्लम के साथ साथ कहीं ना कहीं कुछ हद तक वादा, वादा तोड़ा गया है, वादा खिलाफी हुई है, भरोसा तोड़ा गया है, <clears throat> डेफिनेटली नज़र आ चुका है। देखते हैं यहाँ से अब कैसी एनर्जीज निकल कर आती है गाइस। <clears throat> मुझे दो सिचुएशन नज़र आया है गाइस, मैं दोनों ही सिचुएशन के बारे में आपसे बताऊंगी, आपको बताऊंगी, आपको तय करना है कि आपसे कौन सा सिचुएशन मैच होता है, ठीक है। जो रेजोनेट होता है, जितना रेजोनेट होता है गाइस उतना ही आपको लेना है रीडिंग में, ठीक है। जो चीज़ें नहीं मैच हो रही उसे नहीं लेना है ज़बरदस्ती, ठीक है गाइस। तो पहला, ओ my God, <clears throat> क्या बात है गाइस, देखिए लवर्स का कार्ड आ गया है। मैं कह रही थी ना कि यहाँ पर दो सिचुएशन है, क्योंकि मुझे सेवन ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर जो धोखे की बू आ रही थी, ये सिचुएशन कुछ लोगों के लिए है, और दूसरा सिचुएशन मुझे बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ वाली ही एनर्जी नज़र आई है। मैं यही कहना चाह रही थी कि दो सिचुएशन है यहाँ पर, और लवर्स हमें जन्म जन्म का कार्ड मिल चुका है, जन्म जन्म की एनर्जी, जन्म जन्म का रिश्ता जो है आप दोनों का निकल ही चुका है गाइस। टेम्परेंस आ गया, बिल्कुल दो सिचुएशन है गाइस यहाँ पर।
देखिए कॉम्प्रोमाइज यानी कि टेन ऑफ वैंड्स, बोझ जिसके बारे में मैं आपसे कह रही थी, प्रेशर, दबाव, बंदी से, नाइन ऑफ वैंड्स, जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो किसके बारे में सोच रहे हैं? आज का हमारा सवाल ये है, क्या वो किसी और के बारे में सोच रहे हैं? एम्परर, वाह, मेजर अरकाना का एम्परर, मेजर अरकाना का टेम्परेंस, मेजर अरकाना का लवर्स, और बॉटम में हमें मिला है knight of pentacles, knight of pentacles. तो चलिए गाइस फटाफट से अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आज जेमिनाई बहुत स्ट्रांग है गाइस, जेमिनाई की एनर्जी स्ट्रांग है, इसके अलावा सेजिटेरियस स्ट्रांग है, इसके अलावा एरिस की एनर्जी स्ट्रांग है। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि और फायर साइन भी है लियो, सेजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु और मेष राशि। सारे के सारे साइन और एलिमेंट आए हैं, पर ज़रूरी नहीं कि सारे के सारे साइन और एलिमेंट आए हैं तो सिचुएशन भी सभी की मैच होगी, रीडिंग भी सभी को रेजोनेट होगी, है ना। इसीलिए मैं कहती हूँ कि पहले आप रीडिंग पर फोकस कीजिए। अगर ये चीज़ें आपके साथ होती है तभी जाकर जो है फ्यूचर भी जो है आपके साथ मैच होगा, इस इंसान की फीलिंग्स भी आपके साथ मैच होगी। अगर जो मैं बता रही हूँ वो आपके साथ हुआ ही नहीं है, वैसी घटनाएं हुई ही नहीं है, तो फिर रीडिंग कैसे मैच होगी गाइस? हो सकता है कि कोई और रीडिंग आपके लिए मैच हो जाए। तो चलिए अब बात करते हैं कि जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो किसके बारे में सोच रहे हैं, है ना। ये जानना बहुत ज़रूरी है। क्या ये इंसान आपके बारे में सोच भी रहा है या बस आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, आप जो है सपने देख रहे हो इस इंसान के वापस आने की और इनके ख्यालों में आप हो ही नहीं, ये इंसान कहीं और किसी और के बारे में सोच रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है, है ना। तो चलिए देखते हैं कि इस इंसान की असली पहचान क्या है, इस इंसान की असली नीयत क्या है, इस इंसान की असली सोच क्या है, और तो और ऊपर वाले की मर्जी क्या है इस रिलेशनशिप में। ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है गाइस, है ना। तो चलिए अब थोड़ा सा पास्ट की तरफ जाते हैं, जहां पर मुझे नजर आया है कॉम्प्रोमाइज की एनर्जी। देखिए ये कार्ड आया है और इस कार्ड को जब मैंने देखा और देखते ही मैं समझ गई थी कि आप दोनों के रिलेशनशिप में ना गाइस पाइल नंबर वन एक बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज किया गया है। या तो इस इंसान ने आपको छोड़ने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ किया है या आपको ही जो है सेक्रीफाइस करके इस इंसान ने कहीं पर कॉम्प्रोमाइज़ किया है। समझ रहे हो, कॉम्प्रोमाइज़ जब एक शब्द आता है आपको समझना है कि कॉम्प्रोमाइज़ ऐसे ही इंसान नहीं करता है। कॉम्प्रोमाइज़ करने के पीछे हमेशा वजह होती है। हो सकता है कि बहुत ज़्यादा इस इंसान को ना फैसला लेना कठिन हो रहा था, हो सकता है कि इस इंसान को बहुत ज़्यादा आपसे अलग होने के लिए दबाया जा रहा था, हो सकता है कि इनको कॉम्प्रोमाइज़ करके you know आपसे अलग होने के लिए बताया गया था, बोला गया था कि आपके साथ रिश्ता छोड़ दे, आपको छोड़ दे, आपके साथ हमेशा के लिए दूर हो जाए। तो कॉम्प्रोमाइज़ जब वर्ड आता है, है ना, तब आपको समझ लेना है कि इंसान अपनी चाहत से नहीं गया है, इंसान अपनी ख्वाहिशों से नहीं गया है, इंसान को जो है जाने पर मजबूर किया गया है। तो जब आंसर हमें ऊपर वाले की तरफ से ही जब हमें ऐसा आंसर मिलता है कि आपका ये बंदा या आपकी ये बंदी जो है आपको अपनी मर्ज़ी से छोड़कर खुश होकर आपको आपसे दूर नहीं हुआ है। इनसे ये सारी चीज़ें परिस्थिति ने करवाई है, सिचुएशन ने करवाई है या फिर लोगों ने करवाई है, ठीक है। तो समझना आपको पड़ेगा गाइज। अब देखिए दो चीज़ें हुई है यहाँ पर, दो सिचुएशन है यहाँ पर। एक ऐसा इंसान मुझे नज़र आ रहा है जिसने कॉम्प्रोमाइज़ तो किया है, क्योंकि यहाँ पर लवर्स का कार्ड है जो बता रहा है कि ये इंसान आपसे सच्चा प्यार करता है, ठीक है। और इस इंसान ने जो है अपने प्यार की कहीं ना कहीं कुर्बानी दी है, है ना। अपने प्यार को, अपने मन को जो है इस इंसान ने ज़बरदस्ती जो है ताला लगाया है ताकि आपसे ये प्यार ना कर सके, है ना। क्योंकि इनसे जो है इनका प्यार इनसे जो है गुम हुआ है गाइस, इनसे गुम करवाया गया है, ठीक है। तो ज़बरदस्त प्यार होते हुए, ज़बरदस्त आपके लिए फीलिंग और इमोशंस होते हुए भी ये इंसान आपसे दूर हुआ है बिकॉज ऑफ दिस कॉम्प्रोमाइज़। कहीं ना कहीं इनसे कॉम्प्रोमाइज़ करवाया गया है। दूसरी जो सिचुएशन मुझे यहाँ पर नजर आती है वो है कुछ फ्रॉड। यहाँ पर देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स आया है जो डायरेक्ट धोखे को, फ्रॉड को, you know झूठ को, लाचारी को, बेईमानी को दिखा रहा है, प्ले प्लेयर नेचर को दिखा रहा है, प्ले बॉय या प्ले गर्ल की नेचर को दिखा रहा है, लूज कैरेक्टर को दिखा रहा है, धोखे को दिखा रहा है, बातों को हद से ज़्यादा you know छुपाने को दिखा रहा है। तो दो टाइप की एनर्जी यहाँ पर आज निकल कर आई है। एक है ऐसा इंसान जिसने आपसे सच्चा प्यार किया पर फिर भी आपसे दूर हुआ, और दूसरा ऐसा इंसान जिसने जो है अपनी गलत हरकत हरकतों की वजह से, अपने बुरे कैरेक्टर की वजह से ही गाइस इस इंसान ने आपसे दूरी बनाई है। अब आपको देखना है कि सच्चाई कौन सी है, क्या आपका पर्सन लवर्स की एनर्जी में था या एक धोखेबाज वाली कैटेगरी में आपका पर्सन था, ठीक है। तो दोनों ही तरीके से इस रिश्ते से दूर हुआ है। अब देखिए यहाँ पर क्या सिचुएशन चल रही है। देखिए कुछ लोगों के लिए मैं इतना भी कह दूंगा इसकी सेवन ऑफ कप्स यहाँ पर आया है जो ये बता रहा है कि धोखा यहाँ पर क्यों हुआ, धोखा यहाँ पर क्यों हुआ, क्योंकि इस इंसान के पास हो सकता है कि आपसे अच्छे ऑप्शंस थे। मुझे जहाँ तक ये नज़र आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी वाले लोगों के लिए नज़र आया है सेवन ऑफ कप्स। यहाँ पर ये बताता है कि आप इनके लिए महज एक ऑप्शन थे, आप इनके लिए महज एक you know एक सीढ़ी की तरह थे जिस पर पाँव रखकर ये इंसान आगे बढ़ गया। इस इंसान की ज़िंदगी में आपसे बढ़कर कुछ चीज़ें ऐसी थी जो इनको लगा कि बहुत कीमती है या बहुत वैल्यूएबल है। हो सकता है कि आपके अलावा इनके पास कुछ ऐसे रिश्ते थे, आपसे आपके अलावा इनके पास कुछ कैरियर के अच्छे ऑप्शंस थे, आपके अलावा इनके पास अच्छे दोस्त थे, है ना। तो कुछ भी हो सकता है, यानी कि हमेशा आपको जो है एक ऑप्शन की तरह ही इन्होंने देखा और लास्ट में जो है बेहतर ऑप्शन के पास ये इंसान चला गया। तो कहीं ना कहीं मुझे कार्मिक भी, कार्मिक की भी जो है बदबू जो है इस रीडिंग में नजर आई है गाइस, कार्मिक की बू भी आ रही है, साथ ही साथ सोलमेट तो है ही। अब दूसरे कैटेगरी जो लवर्स के लिए यहाँ पर आया है उनके लिए नजर आता है कि ये जो ऑप्शन है, है ना, ये ऑप्शन जो है कंफ्यूजन को दिखा रहा है। हो सकता है कि आपके पर्सन के पास कोई रास्ता ही नहीं था, है ना। ये हो सकता है कि ये आपको चुनना चाहते हैं पर इनको जो है किसी और रास्ते पर भटका दिया गया। हो सकता है कि इनकी तरफ जो है कुछ अलग चीज़ें रख दी गई और इनसे कहा गया कि तुम्हें जो है इनको चुनना है या हमें चुनना है। तो इस तरीके का ऑप्शन इनके, मतलब इनके पास कोई चारा नहीं था।
लाचारी थी, ठीक है। तो समझ रहे हो कि दो सिचुएशन है, एक जिसने आपको धोखा दिया उसने आपको एक पत्थर की तरह समझा, उनको लगा कि आप पत्थर हो और कोई और कीमती चीज़ है जिसे मुझे चुनना है, मैं पत्थर को ठुकराता हूँ। तो ये धोखेबाज कैटेगरी वाले लोगों के लिए मैं कह रही हूँ। और दूसरा सिचुएशन यहाँ पर ये था कि तुम्हें जो है हमें चुनना है या इसे चुनना है, और इनके लिए जो है दोनों ही महत्वपूर्ण थे और इन्होंने कहीं ना कहीं जो है कॉम्प्रोमाइज़ करके आपको जो है चुना नहीं, किसी और सिचुएशन को चुन लिया। तो लोग जो है कभी-कभी मजबूरी में आकर, तो कभी-कभी you know अपने कैरेक्टर की वजह से भी धोखा दे जाते हैं। तो दोनों ही रीडिंग में जो है दोनों ही लोगों की दोनों ही टाइप की सिचुएशन की एनर्जी निकल कर आई है। आप चुन लीजिए कि आपके पर्सन ने आपके साथ क्या किया है, ठीक है। आपको भी शायद पता है, कुछ बातें तो इन्होंने बताई होगी, आपको भी अपने पर्सन का नेचर पता होगा कि कैसे है वो, है ना। आप आप इन्हें कौन सा टैग दोगे गाइस? धोखेबाज का टैग दोगे जिन्होंने आपको बस इस्तेमाल किया, या फिर एक ऐसा सच्चा इंसान जिन्होंने आपसे प्यार तो किया पर मजबूरी में आकर आपको छोड़कर गया है। तो दोनों ही यहाँ पर निकल कर आया है। अब मैं बताती हूँ कि कॉम्प्रोमाइज़ करने के पीछे की वजह क्या थी। कॉम्प्रोमाइज़ करने की पहली वजह तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ कि इनके पास आपके अलावा भी सिचुएशन कुछ ऐसे थे जिन्हें, जिनमें से इनको एक चुनना था, ठीक है। और यहाँ पर किंग ऑफ सोर्ड्स भी आया है, तो कहीं ना कहीं ये नजर आता है कि कहीं कहीं गुरूर, इज्जत, मान सम्मान, परिवार, फादर, ब्रदर, ये सारी चीज़ें जो है वजह बनी है गाइज। आप दोनों के बीच में जो, जो फासला आया है उस फासले के पीछे किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी हो सकती है। और किंग ऑफ सोर्ड्स हमेशा मान, मर्यादा, इज्जत, परिवार को दिखाता है गाइज, फैमिली को भी दिखाता है, ठीक है, एक स्टेटस को दिखाता है। परिवार में जब तालमेल नहीं बनता, क्योंकि शादी सिर्फ दो लोगों के बीच में नहीं होती, प्यार दो लोगों के बीच में हो जाता है गाइज, पर जो मैरिज होती है वो द-, दो परिवार की सहमति से भी होना ज़रूरी होता है। और वो, वो सहमति, वो अंडरस्टैंडिंग जो है मुझे आप दोनों की फैमिली में नज़र नहीं आ रही। तो कहीं ये कॉम्प्रोमाइज़ परिवार की वजह से तो नहीं किया गया है गाइज, ये भी आपको देखना है क्योंकि ये मेन वजह नज़र आई है। अब देखते हैं कि और क्या एनर्जीज है। देखिए यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी है और ये सबसे इंपॉर्टेंट जो एनर्जी है वो कॉम्प्रोमाइज़ की इस एनर्जी को टक्कर दे रही है। देखिए क्यों कॉम्प्रोमाइज़ किया गया, क्यों आपको, आपको सेक्रीफाइस किया गया, किस वजह से किया गया है। तो फिर से यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स ये कहीं ना कहीं फिर से जिम्मेवारियों को दिखाता है, फैमिली बर्डन्स को दिखाता है, पास्ट लाइफ रिलेशनशिप के एक्सपीरियंसेस को दिखाता है। हो सकता है कि इस इंसान को प्यार में ही भरोसा नहीं है, ये भी है कुछ लोगों के लिए कि ये कभी किसी से प्यार किया करते थे, इनका अच्छा अनुभव नहीं रहा, ये रिश्ते में बिलीव नहीं करते, ये बस रिश्ते को टाइम पास समझते हैं। तो पास्ट के एक्सपीरियंस की वजह से भी हो सकता है कि ये इंसान थोड़ा डरता है कमिटमेंट को लेकर, या फिर ज़्यादातर मुझे ये जो वाइब्रेशन आ रही है ये कहीं ना कहीं परिवार की तरफ से ही, क्योंकि टेन ऑफ वैंड्स हमेशा परिवार की जिम्मेवारियों से लदा हुआ एक इंसान होता है, जो परिवार की जिम्मेवारियों को छोड़ नहीं सकता, जो उनसे भाग नहीं सकता, जो उनसे ये नहीं कह सकता कि मेरी भी ज़िंदगी है भाई।
मुझे भी अपनी ज़िंदगी जीने दो, है ना। तो ये वो इंसान है जो बहुत ज़्यादा दूसरे लोगों के बारे में सोचता है, दूसरों की जिम्मेवारियां पूरी करने में भरोसा रखता है। भले ही इस चक्कर में इनकी खुद की ज़िंदगी बर्बाद हो जाए, भले ही इसमें जो है आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, है ना, ये पहले उन लोगों को प्राथमिकता देगा जो, जो इनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है। यानी कि मैंने कहा ना कि पलड़ा यहाँ पर भारी उन लोगों का हुआ है जहाँ पर दस लट्ठियाँ इनके कंधों पर रखी गई है, ठीक है। तो मुझे ये कहते हुए मुझे ये बिल्कुल भी डाउट नहीं हो रहा है पाइल नंबर वन कि इस इंसान ने कहीं ना कहीं आपसे अगर दूरी बनाई है तो उसके पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ा हैवी एनर्जी नजर आता है, जिससे ये इंसान थक भी चुका है। करते करते, you know, लोगों को खुश करते करते, लोगों की जिम्मेवारियां पूरी करते करते, है ना, ये इंसान जो है खुद को कहीं ना कहीं भूल चुका है। और इसी, इसी वजह से गाइज इन्होंने जो है मुझे लग रहा है कि आपको अपने से, अपनी ज़िंदगी से जो है बेदखल किया और कहीं ना कहीं उस रास्ते को चुन लिया जिस रास्ते पर इनकी जाने की इच्छा नहीं थी, जाने की चाहत नहीं थी, पर फिर भी जाने को मजबूर इनको होना पड़ा। देखिए इनकी इन सात कप में एक कप आपकी भी एनर्जी है। आप जानते हो हमेशा कि जब भी यहाँ पर सात कप की एनर्जी आएगी इसका मतलब क्या है कि इनके पास कैरियर का ऑप्शन है, इनके पास फ्यूचर के लिए सोचना है, इनको फैमिली की तरफ से ऑप्शन दिया गया है, इनके पास मैरिज के ऑप्शन है, इनके पास कहीं पर रिश्ते दिखाए जा रहे हैं, एंगेजमेंट के ऑप्शंस आ रहे हैं, प्रपोजल्स आ रहे हैं। तो सारे के सारे ऑप्शंस में आपका भी एक ऑप्शन यहाँ पर है जिसे ये इंसान चुनना तो चाहते थे पर चुन नहीं पाएगा। इस हालात और वक्त ऐसे ऐसा हो गया। अब ये, ये जो लोग हैं जिन्होंने धोखा दिया है इनके बारे में अब मैं क्या कहूँगा। इस ऊपर वाले ने ही हमें कह दिया है कि कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर हैवी एनर्जी है, यानी कि इससे भी ज़्यादा प्यार करने वाले लोगों की एनर्जीज यहाँ पर निकल कर आई है। कुछ चंद लोग हैं जिन्होंने आपको धोखा भी दिया है, इस बात से मैं इनकार नहीं कर सकती, पर उनमें भी जो है जिन्होंने आपके साथ ये बेरुखी की है ना गाइज, इनके लिए भी जो है यहाँ पर सबक निकल कर आया है। सबक कैसे? टेम्परेंस का कार्ड। ये है हमारी प्रेजेंट एनर्जी। चलिए अब बात करते हैं कि प्रेजेंट एनर्जी में क्या क्या है, ये इंसान कैसा महसूस कर रहा है। जैसा कि नजर आया है कि अभी भी ये इंसान कॉम्प्रोमाइज ही कर रहा है, अभी भी बोझ के तले ही दबा हुआ है और कहीं ना कहीं शिकस्त खाया हुआ ऐसा इंसान नजर आता है। देखिए नाइन ऑफ वैंड्स आया है विद टेम्परेंस की एनर्जी। इन्होंने इन, इन्होंने आपको बलि तो कर दिया, बलिदान तो आपका दे दिया, आपके प्यार को बलि कर बलिदान दे दिया इन्होंने, है ना। फिर भी ये इंसान देखिए अब, अब अपने आप को कैसा महसूस कर रहे हैं। सेक्रीफाइस करने के बाद एक इंसान कैसा महसूस कर सकता है गाइज? लूटा हुआ ही महसूस करेगा, हारा हुआ ही महसूस करेगा, अपने आप को फेलियर ही महसूस करेगा। थोड़ी ही अपने आप को ये सोचेगा कि मैंने बहुत बड़ा काम कर दिया है, एक इंसान को इंसान को दर्द देकर, एक इंसान को दूर करके मैंने बहुत बड़ा, इनको अवार्ड मिलना चाहिए, ऐसा एनर्जी तो ये डेफिनेटली सच्चा इंसान अगर होगा तो उसे ऐसा महसूस नहीं होगा कि इन्होंने बहुत बड़ा काम कर दिया है जिससे इनको जो है नवाजा जाए।
ये इंसान आज की एनर्जी में नजर आया है कि ये इंसान अपने आप को, आपको खोकर हारा हुआ ही महसूस कर रहा है। कहीं ना कहीं इनको पता है कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर ली है, कहीं ना कहीं इनको पता है कि इन्होंने अपनी खुशियाँ अपने ही हाथों से ख़त्म कर ली है, है ना। हारा हुआ, लुटा हुआ, फेलियर वाली एनर्जी में जिसके मन में जो है बहुत दर्द होता है, ऐसा दर्द ये इंसान महसूस कर रहा है गाइज। हम एक छोटा सा खेल भी कोई खेलते हैं ना गाइज, तब भी अगर हम, हम ना खेलें, चलो एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। हम, हमारा जो कोई पसंदीदा, अ, टीम होता है, है ना, हम इंडिया या फिर किसी और टीम के जब मैच होती है तो तब हम क्या करते हैं, हम इंडिया को ही सपोर्ट करते हैं। और अगर इंडिया हार गई है ना, तो हम तो नहीं हारे हैं ना, एक देश का एक, एक प्रतिनिधि करने वाला एक, एक समूह हारा है, एक क्रिकेट टीम हारा है, फिर भी हम कितना, कितने दिनों तक मातम मनाते हैं कि हमारा देश हार गया। अब यहाँ पर आप वही सोचो कि एक इंसान ने एक रिश्ता हारा है, एक इंसान ने एक, एक इंसान को खोया है, तो वो कैसा महसूस करेगा, अपने आप को, अपने आप को ही कोसेगा, अपने आप को ही लाचार मानेगा, है ना। तो वही चीज़ ये इंसान भी महसूस कर रहा है आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने के बाद, है ना। बहुत ज़्यादा फेलियर वाली एनर्जी है, साथ में टेम्परेंस आया है। अब ये होता, होता है हीलिंग की एनर्जी, यानी कि दर्द है, दर्द है तभी, तभी जो है सुकून की चाहत है, पर वो सुकून नहीं मिल रहा, ढूंढ रहे हैं आपके पर्सन। अवेकनिंग की एनर्जी होती है, साथ ही साथ, साथ ही साथ सब्र करने की एनर्जी होती है। इनको कहीं ना कहीं मन में पता है गाइस, है ना, कि एक ना एक दिन जो है ये इन सारे बोझ से निकल जाएंगे। इनको पता है कि एक ना एक दिन इनकी भी ज़िंदगी जीने का बारी इनको मिलेगा, इनकी ज़िंदगी जीने का वो वक्त इनको मिलेगा, है ना। ये चाहते हैं इस बोझ से हटे, ये चाहते हैं, है ना, कि आपके साथ एक पीसफुल, एक अच्छा लाइफ ये इंसान आपके साथ जीना भी चाहते हैं, है ना। और टेम्परेंस ने ये भी दिखाया है गाइस कि अगर आपके पर्सन, देखिए यहाँ पर ये जो एनर्जी आई है सेवन ऑफ सोर्ड्स, ये धोखे वाली एनर्जी होती है गाइस। तो अगर आपके पास्ट पर्सन ने आपके साथ ये किया भी है ना गाइस, तो आपको सोचना है कि अब ये इंसान पछता रहा है। देखिए दोनों ही एनर्जीज में पता चला है कि ये इंसान भी पछता रहा है, ये इंसान भी पछता रहा है। जो आपसे तहे दिल से प्यार करता था वो भी पछता रहा है, वो भी सुकून में नहीं है। जिसने आपके साथ धोखा दिया था और चला गया था, ये इंसान भी पछता रहा है और बदल भी रहा है गाइस, सुधर भी रहा है। ये सुधार की एनर्जी होती है। बहुत ज़्यादा चोट है इन, इनके मन में, खुश नहीं है। इन्होंने जो आपके साथ किया है ना उसको लेकर खुशियां मुझे तो नज़र नहीं आती इनके एनर्जीज में guys. Temperance is heavy energy, समझ रहे हो, इनको एहसास है, अपनी गलतियों का एहसास है गाइस, गलत रास्ता चुनने का एहसास है, आपको ठुकराने का एहसास है, आपको कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया इस बात का इनको एहसास है। तो एहसास से भरी हुई इस इंसान के एनर्जीज में मुझे नजर आया है। अब लवर्स के बारे में क्या कहूँगा, इस प्यार है, देखिए जज्बात है, इमोशंस है, फीलिंग्स है, आपको पाना चाहते हैं, आपको अपना, अपनी ज़िंदगी मान रहे हैं, है ना। पर क्या करें, है ना। गलतियों की वजह से कह लीजिए या फिर एक, एक गलत फैसले की वजह से इन्होंने अपने सोलमेट को गुमा दिया है, खो दिया है। पर बनाया तो ऊपर वाले ने आप दोनों को एक दूसरे के लिए ही है। देखिए ये, ये एक प्रॉपर, प्रॉपर प्योर लव का वाइब्रेशन है, ये प्योर लव है जो आप दोनों के बीच में है। कुछ लोग समझ गए, कुछ लोग नहीं समझ पाए, है ना। फर्क सिर्फ इतना है कि कुछ लोगों ने आपके प्यार को उसी वक्त समझ लिया, पर क्या करे, फैसला इनके खिलाफ था, सिचुएशन इनके खिलाफ थी, समय इनके खिलाफ था और गलत रास्ते को चुन लिया। तो कुछ लोग को ये एहसास होने में ही वक्त लग गया कि आप इनके सोलमेट हो और जो है दगा देकर चले गए, धोखा देकर चले गए और कॉम्प्रोमाइज़ का नाम दे दिया, मजबूरी का नाम दे दिया, है ना। तो जो भी है गाइज, इस इंसान के साथ आपका एक हार्ट टू हार्ट वाला कनेक्शन ही नहीं, बल्कि इस इंसान के साथ आपका देखिए मैजिकल कनेक्शन है, पावरफुल कनेक्शन है, अटैचमेंट है। यहाँ पर एक, एक दूसरे के साथ मैग्नेटिक लगाव है आप दोनों का एक दूसरे के साथ। ईश्वर भी चाहता है कि आप दोनों मिलो, ईश्वर ही चाहता है कि आप दोनों एक दूसरे को भूलो ना, ईश्वर ही चाहता है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ हमेशा ऐसे ही रहो, अट्रैक्ट करते रहो एक दूसरे को, एक दूसरे के बारे में सोच, सोचते रहो, भूलो मत एक दूसरे को। तो इस तरीके का पावरफुल कनेक्शन विथ लवर्स की एनर्जी आई है, है ना। तो आने वाला फ्यूचर क्या है आप दोनों का मैं बता दूं गाइस, अभी वक्त कॉम्प्रोमाइज से भरा हुआ है, अभी वक्त कठिनाइयों से भरा हुआ है, अभी जो आप दोनों के बीच का सिचुएशन है, है ना, वो बर्डन से भरा हुआ है, जोख-, जोखिमों से भरा हुआ है, है ना। लोग यहाँ पर प्रेशर दे रहे हैं आपके पार्टनर को, पर ऐसा वक्त आ रहा है गाइस जब मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों के बीच में बहुत सारी चीज़ें शेयर हो रही है गाइस। देखिए शेयरिंग की एनर्जी आई है, अभी कुछ नहीं है, अभी आप दोनों के बीच में ना एक मौन मौन है, मौन धारण चल रहा है। यहाँ पर एम्परर की एनर्जी आई है, चुप्पी है, है ना, खामोशी है, आवाज़ सुनने को तड़प रहे हो आप इनकी, पर ये इंसान बिल्कुल भी आपसे कुछ भी चीज़ें शेयर नहीं कर रहे। देखिए इनकी खामोशी ही सब कुछ आपको बता रही है, इनकी खामोशी आपको दिखा रही है कि ये इंसान शायद आपसे नफरत करता है, इनकी खामोशी शायद आपको ये बता रही है कि इस इंसान को आप में इंटरेस्ट नहीं है, पर बात बिल्कुल अलग है गाइस। आपको समझना है इनकी ट्रू इंटेंशन, इनकी ट्रू एनर्जीज, इनका कर्मा आपको समझना है कि क्यों ये इस इंसान ने ऐसा आपके साथ किया है, कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से किया है। पर ऐसा वक्त आ रहा है जब ये इंसान आपसे बहुत सारी चीज़ें शेयर करेगा गाइस। इनकी ये, ये जो इनका, इनकी जबान पर जो ताला लगा हुआ है ना, बहुत जल्दी इस ताले की चाबी ऊपर वाले के हाथ में है और वो खोलेंगे इस ताले को। अपने मन की बातें ये इंसान सारी की सारी आपके साथ शेयर करने वाला है। आने वाले चीज़, आने वाले दिनों में आप दोनों के रिलेशनशिप में भी शेयरिंग हो रही है, है ना। रिश्ता एक दूसरे के साथ आप लोग बांट रहे हो, प्यार बांट रहे हो, फीलिंग्स बांटोगे, अपना दर्द बांटोगे, तो ऐसा शेयर आप दोनों के बीच में बहुत जल्द होने वाला है गाइज, ठीक है। इसके लिए आप लोग बहुत ज़्यादा उम्मीद में रहो। दूसरी एनर्जी यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट एनर्जी है वो है अबंडेंस की एनर्जी।
इस रिलेशनशिप में आपको फाइनली अबंडेंस ही मिलना है, आपका खोया हुआ प्यार ही आपको हासिल होना है, आपको अपना ट्रू सोलमेट ही मिलना है, ठीक है। तो ब्लेसिंग ऊपर वाले ने भेजी है और ये एनर्जी आप दोनों के लिए है। देखिए अबंडेंस, क्योंकि क्यों अबंडेंस है? क्योंकि यहाँ पर सच्चा प्यार भी है और धोखे के बाद यहाँ पर रियलाइजेशन भी है। समझ रहे हो? ऐसा नहीं है कि धोखा दिया चला गया और इनको कोई रिग्रेट नहीं है, रिग्रेट है। और जिस जब इंसान को रिग्रेट होता है, पछतावा होता है गाइज, ऐसे इंसान को मौका मिलता है, अबंडेंस के शकल में मौका मिलता है, ठीक है। तो गलत इंसान था या सही इंसान था, इससे फर्क नहीं पड़ता, पछतावा होना चाहिए और पछतावा यहाँ पर है गाइज, दोनों ही क-, कनेक्शन के लिए पछतावा है, समझ रहे हो। तो अबंडेंस बहुत जल्दी इस रिलेशनशिप में आएगी गाइज। अभी के लिए मैं बताऊँ तो ये इंसान, चैरिट भी नजर आया है गाइज, तो ये इंसान अभी बहुत स्लो प्रोसेस में है, ओवर थिंकिंग करता है, सोचता है करना है नहीं करना है, जाना है नहीं जाना है, स-, सब्र रखना है, वक्त, वक्त लेना है, पहले अपनी जिम्मेवारी से निपट लेना है, पहले अपने, अपने बारे में सोचना है, कैरियर के बारे में सोचना है, है ना। तो इन सारी चीज़ों में अभी ये इंसान उलझा हुआ है, ठीक है, इसीलिए बहुत ज़्यादा स्लो। यहाँ पर देखिए एम्परर भी कहीं ना कहीं इनकी ओवर थिंकिंग को दिखा रहा है, यू नो कि अंदर बाहर से भले ही ये इंसान बहुत शांत आपको नजर आता होगा, पर अंदर से शांत नहीं है ये इंसान गाइस। अंदर में एक बहुत बड़ी खलबली सी मची हुई है, दर्द है, तकलीफ है, पर ये आपको शेयर नहीं कर रहा, दिखा नहीं रहा है ना। तो चीज़ों को इनको एनालाइज करना है, ये कर रहे हैं, है ना, वक्त ले रहे हैं। टेम्परेंस वक्त और सब्र को दिखा रहा है, डिलेज को, देरी को दिखा रहा है, पर आने वाले वक्त में मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों फिर से अट्रैक्ट होकर एक दूसरे के पास फिर से वही प्यार मोहब्बत शेयर करते हुए एक दूसरे की ज़िंदगी में खुशियाँ भरते हुए नजर आए हो। और ये ब्लेसिंग ऊपर वाले ने आप दोनों को देना है गाइज। देर सवेर आपको अबंडेंस मिलेगी, आप दोनों के रिलेशनशिप को एक नाम पहचान मिल रहा है गाइज, ठीक है। तो ये थी गाइज आपकी reading pile number one. I don't know आपको कितनी समझ में आई है ये रीडिंग, मैंने साफ-साफ आपको कह दिया है जो होने वाला है। देखिए यहाँ पर एट ऑफ वैंड्स का भी कार्ड आया है, कम्युनिकेशन डेफिनेटली होगी। ये जो इनकी चुप्पी है वो टूटेगी गाइस, क्योंकि यहाँ पर ब्लॉकेजेस भी नजर आया है, है ना। हो सकता है कि किसी कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से, मजबूरी की वजह से इस इंसान ने आपको हर जगह पर ब्लॉक किया हुआ है, पर यहाँ पर ये इंसान इन ब्लॉकेजेस को भी खोलेगा। मैंने कहा ना कि चुप्पी टूटेगी, चुप्पी टूटेगी, और जिस दिन टूटेगी उस दिन ये इंसान आपके सामने हर वो चीज़ शेयर करेगा गाइज, हर वो चीज़ आपको बताएगा जो इन्होंने अब तक छुपा रखा है, जो इन्होंने अब तक अपने मन के अंदर दबा रखा है, अपने मन के अंदर ही ये इंसान तड़प रहा है कहीं ना कहीं, है ना। तो कम्युनिकेशन के ज़रिए ब्लॉकेजेस ख़त्म होती हुई नज़र आई है, और साथ ही साथ एबंडेंस, बहुत सारा आशीर्वाद। एबंडेंस का मतलब क्या होता है? आशीर्वाद, ब्लेसिंग्स, विश फुलफिलमेंट, ये सारी चीज़ें आपको ये इंसान देगा गाइज, ठीक है। सब्र करने की ज़रूरत नज़र आती है गाइज। तो इतना कहते हुए गाइज मैं आपके रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।
Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two A C E G I K M O Q S U W Y pile number two select किया है गाइस, तो चलिए देखते हैं फटाफट से कि JINKE BARE MAI AAP SOCH RAHE HO वो किसके बारे में सोच रहे हैं। क्या उनके ख्यालों में आप हो या आपके अलावा कोई तीसरा है, या फिर कोई तीसरी सिचुएशन है, कोई तीसरा इंसान है, है ना। किस चीज़ के बारे में आखिर आपके पर्सन सोच रहे हैं अगर वो आपके बारे में नहीं सोच रहे, या फिर वो सिर्फ आपके बारे में सोच रहे हैं, कुछ भी हो सकता है, है ना। तो चलिए गाइस फटाफट से आपके सवालों का जवाब मैं देती हूँ आपको इस, इस कार्ड के ज़रिए, इन रीडिंग के ज़रिए, ठीक है गाइस। ओहो, बहुत सारे कार्ड्स गिर गए गाइस। सबसे पहले हम यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं इस इंसान की एनर्जी कैसी है, आप दोनों का भविष्य कैसा है, या फिर कुछ भी निकल कर आ सकता है इन कार्ड्स के ज़रिए। मैं तीन कार्ड्स निकालने वाली हूँ गाइस, ठीक है। The outsider, wow, sorrow, past lives, wow wow wow, awesome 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 energies निकल कर आई है गाइस। तो चलिए इन कार्ड्स के बारे में कुछ देर बाद में बात करेंगे, जब मैं टैरोट से निकाल लूँगी उसके बाद डिटेल में आपको बताएंगे। सबसे पहले बता दूं नंबर नाइन, नंबर फाइव और नंबर एटीन आज इम्पॉर्टेंट हो सकता है गाइस, ठीक है। हो सकता है कि आपके पार्टनर के साथ ये नंबर्स जुड़े हुए हैं आपके। नंबर नाइन, एटीन और नंबर फाइव इम्पॉर्टेंट है आज की रीडिंग में। कैसी एनर्जी है? सॉरो, दर्द, तकलीफ, आउटसाइडर, ओ my God, और पास्ट लाइफ। कार्मिक हो, सोलमेट हो, आपके साथ पास्ट लाइफ कनेक्शन है इस इंसान का, जुड़ाव है, जुड़े हुए हो, लंबे समय से जुड़े हुए हो गाइस। सिर्फ इस जन्म का नाता, इस जन्म का प्यार, इस जन्म का रिश्ता नहीं है आप दोनों का। जब भी पास्ट लाइफ का कार्ड निकल कर आए, समझ लेना कि बहुत पुराना प्यार है आप दोनों का, ठीक है गाइस। और इस जन्म में भी कहीं ना कहीं आप दोनों का जो है रिलेशनशिप उस मंजिल तक नहीं पहुंच पाया है, पर क्या भविष्य में भी ऐसा ही होगा? क्या इस जन्म में आप लोग एक हो जाओगे? क्योंकि आपके पर्सन की एनर्जीज अगर मैं देखूं तो बहुत दर्द हो रहा है मुझे देखकर। आउटसाइडर जैसा आपकी ज़िंदगी में आने की चाहत रखते हुए नजर आए हैं, पर नहीं आ पा रहे हैं, ताला लगा हुआ है।
ओ माय गॉड, ताला लगा हुआ है और ताले की चाबी व्हील ऑफ फॉर्चून ने हमें दे दी है guys. Oh my God, awesome, wow guys, wow, speechless, I am totally speechless. क्या बात है। मैं कह रही थी कि क्या इस जन्म में भी आप दोनों का फिर से you know मिलन हो पाएगा या नहीं, है ना। और यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून ने कह दिया है कि नहीं, यहाँ पर जो है अब पुरानी चीज़ें नहीं होंगी, अब कुछ नया जो है इस रिलेशनशिप में कुछ नया ऑफर होगा, नए तरीके से रिश्ता जुड़ेगा फिर से। डिवाइन टाइमिंग आ रहा है, किस्मत का पहिया घूम रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप का, क्योंकि आप दोनों का प्यार बहुत गहरा है गाइस, जुड़ा हुआ है। वाह, एम्परर, खामोशी, देख लीजिए, देख लीजिए, पास्ट लाइफ और death with wheel of O O O, तीनों ही जो है लाइन से कार्ड्स आए हैं और वो भी बड़े कार्ड्स, बड़े कार्ड्स। कंफर्म हो गया गाइस, पाइल नंबर टू, ये गारंटी हो गई कि ये इंसान पिछले जन्म से आपके साथ रिश्ता रखता है, पिछले जन्म से आप दोनों एक दूसरे को जानते हो। क्या बात है guys. Ten of pentacles, future तो क्या कहूँ मैं, फ्यूचर आप दोनों का बहुत बहुत खूबसूरत है गाइस। इस जन्म में, पिछले जन्म का मैं नहीं कह सकती, पर इस जन्म में मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों की जो लव स्टोरी है, आप दोनों का जो रिलेशनशिप है वो सक्सेस है गाइस, सफलता ही मिलनी है आप दोनों को, ठीक है। जुदाई हुई है, दिख रहा है, कुछ चीज़ों के लिए जो है यहाँ पर आप दोनों का रिश्ता ख़त्म हुआ है, डेथ आया है, व्हील ऑफ फॉर्चून आया है। देखिए डेथ को टक्कर देने के लिए व्हील ऑफ फॉर्चून आया है कि जो ख़त्म हुआ है उसे फिर से घुमाना है, उसे फिर से जो है लेकर आना है, ट्रैक पर लेकर आना है, मंजिल मिलनी है, समझ रहे हो। फोर ऑफ सोर्ड्स और बॉटम में स्टार, वाह, मेजर अरकाना का फिर से बड़ा कार्ड आ गया। अच्छा है, बहुत अच्छा है गाइस, फ्यूचर अच्छा है। एक दो तीन, तीन बड़े कार्ड्स है मेजर अरकाना के और एक व्हील ऑफ फॉर्चून, ये खुद एक बड़ा बड़ा अरकाना है। <clears throat> कुछ ना कुछ यहाँ पर ना गाइस, अब देखिए डेथ आ गया, पास्ट लाइफ आ गया, व्हील ऑफ फॉर्चून आ गया, तो ये जो है लिख कर रख लो आप कि ये जो है सिर्फ पास्ट लाइफ कनेक्शन नहीं है, ये जो है कर्मा क्लिनजिंग भी हो रहा है, ठीक है। आपका कर्मा भी काम यहाँ पर जो है साफ किया जा रहा है, आपको आपका कर्मों का फल मिल रहा है, इसी वजह से ये रिश्ता अभी एंड हुआ है, समझ लो इस बात को, पहले ही बता दिया है मैंने, बिल्कुल कर्मा वाली रीडिंग है ये।
आपके कर्मा का दोष है, ठीक है। पाइल नंबर टू आपके ही कर्मों का फल है जिसके वजह से ये रिश्ता अभी ख़त्म हुआ है, एंड हुआ है। और आपके ही अच्छे कर्म, कर्मा जो अभी यहाँ पर आप कर रहे हो ना, उसके वजह से ही आपको जो है ब्लेसिंग मिलने वाली है। कर्मा क्लियर, क्लियर होते ही जो है आपका ये पार्टनर आपको लौटा दिया जाएगा। पाइल नंबर टू, देखिए आपकी एनर्जी क्वीन ऑफ कप्स की आई है फिर से। ओ माय गॉड, डेथ अगेन, क्या बात है, अब तो कंफर्म ही हो गया। आपके ही बुरे कर्म थे गाइस जिससे मुक्ति आपको मिल रही है, समझ गए? आपके ही बुरे कर्मों से आपको मुक्ति मिल रही है, इसी वजह से यहाँ पर ये सारी चीजें हुई है, सेपरेशन हुआ है, ब्रेकअप हुआ है, जजमेंट आ रहा है। फिर से बड़ा card, king of pentacles, one more, ten of cups, ten of pentacles, ten of cups. Future, तो फ्यूचर के लिए तैयार हो जाओ। फ्यूचर बहुत ज़्यादा अबंडेंस लेकर आ रहा है, सिर्फ प्यार नहीं, सब कुछ लेकर आ रहा है। मून की एनर्जी यहाँ पर फिर से मेजर अरकाना, देख लीजिए guys. Oh my god, major arcana he major arcana आज की रीडिंग में। तो चलिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा नंबर एटीन, नाइन और फाइव इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक्वेरियस की एनर्जी स्ट्रांग है गाइस, एरिस की एनर्जी स्ट्रांग है, स्कॉर्पियो तो सबसे पावरफुल है आज, डबल कार्ड्स निकल कर आए हैं डेथ की एनर्जी। उसके अलावा पाइसेस की एनर्जी भी बहुत स्ट्रांग है मेजर अरकाना से। और कौन से कार्ड्स आए हैं? एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। और यहाँ पर वाटर साइन भी है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। ये, ये साइन और एलिमेंट यहाँ पर मेजर आज निकल कर आए हैं। पर जैसा कि मैं कहती हूँ कि सिर्फ सिचुएशन पर भी ध्यान दीजिए, सिर्फ साइन और एलिमेंट से सिचुएशन मैच नहीं होती है। तो फायर साइन यहाँ पर नज़र नहीं आया है, पर सा-, सारे दूसरे साइन और एलिमेंट यहाँ पर है। पर रीडिंग को आप देखिएगा इस, ठीक है, रेजोनेट होती है तो लीजिए, वरना साइन और एलिमेंट आ भी जाते हैं तो, तो भी कभी-कभी रीडिंग आपसे मैच नहीं होती है। तो आज मुझे नज़र आ रहा है आपका ये जो पर्सन है जिनके बारे में आप सोच रहे हो, वो किसके बारे में सोच रहे हैं, ये है आज हमारा सवाल। तो वो मैं आपको बता दूं, ये इंसान सिर्फ और सिर्फ अपनी क्वीन के बारे में सोच रहा है। देखिए आपकी एनर्जी यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स की आ चुकी है, तो बात खत्म गाइस। यहाँ पर ये इंसान आपके अलावा किसी और सिचुएशन के बारे में सोचता हुआ, मुझे किसी और के और को याद करता हुआ, या किसी और के प्यार में खोता हुआ, किसी और के बारे में, या you know कि किसी और के साथ रिश्ता बना ले, किसी और के साथ मैरिज कर ले, किसी और के और को प्रपोज कर ले, कैरियर के बारे में सोच ले, फैमिली के बारे में सोच ले, ऐसा नज़र नहीं आ रहा है गाइज। यहाँ पर ये बंदा, ये बंदी इतना ज़्यादा तकलीफ में है, इतना ज़्यादा दर्द में है ना कि आप, मैं बयां नहीं कर सकती आपको गाइस। पाइल नंबर टू, देखिए सौरों का कार्ड ये कोई मामूली कार्ड नहीं है, ये यूनिवर्स का मैसेज होता है। ये जो मैं निकालती हूँ ना, ये यूनिवर्स की तरफ से आया हुआ पैगाम होता है कि आपके पर्सन अभी कैसे सिचुएशन में है, वो कैसा महसूस कर रहे हैं। तो सौरो आया है गाइस, सौरो यानी कि आंखों से आंसू का गिरना।
है ना, दिल में दर्द होना, तकलीफ होना, अकेलापन महसूस होना, है ना, एम्प्टीनेस होना, खालीपन महसूस करना, आपके ख्यालों में रोना, आपके ख्यालों में होना, है ना, आपको हर पल मिस करना, आपके साथ you know बिताए हुए पल, आपके साथ किए गए वो वादे, हर चीज़ को याद करके रोना, तड़पना, इसे कहते हैं दर्द, सौरो। ठीक है, सौरो की एनर्जी में आपके पर्सन है पाइल नंबर टू। ये कोई मामूली बात नहीं है कि कोई इंसान आपसे जुदा होकर आपके लिए तड़प रहा है, आपसे जुदा होकर आपके लिए रो रहा है। This person is in heavy pain, pile number two. ये इंसान बहुत हैवी दर्द में है, हैवी पेन में है, हैवी एनर्जी में है। ठीक है, आंखों से, यहाँ तक कि इनकी आंखों से भी आंसू निकल रहे हैं जब जब ये आपके और इनके टूटे हुए रिलेशनशिप को याद कर रहे हैं। मंजूर नहीं हो रहा, गवारा नहीं हो रहा, you know कि आपसे दूर होना इनके लिए वो, वो उसे एक्सेप्ट करना ये इंसान जो है कर नहीं पा रहा। एक्सेप्टेंस इस, इस डेथ को, यानी कि यहाँ पर जो डेथ का एनर्जी आया है, दो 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 कार्ड आए हैं, आपसे सेपरेशन होना, है ना, रिश्ता टूट जाना, ये इनसे बर्दाश्त से बाहर हो रहा है। पर देखिए एम्परर भी आया है आज के रीडिंग में, जो बता रहा है कि सारा का सारा जो दर्द है, आपसे जुदा होने का जो तकलीफ है, उसे इस इंसान ने जो है अपने, अपने मन के अंदर कैद कर रखा है। ये एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, ये बता नहीं रहे हैं, ये इंसान आपको दिखा नहीं रहे हैं, ये इंसान बस अंदर महसूस कर रहा है, है ना। इनको, <clears throat> इनके आंसू, इनका दर्द, इनकी चुप्पी में ही इन्होंने जो है छुपा रखा है गाइज। बिल्कुल भी एक्सप्रेशन यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये किस लिए हुआ है आप जानते हो, ये भी मैं बता दूं। इनको कहीं ना कहीं एक डर भी सता रहा है गाइस। आउटसाइडर चुप्पी के पीछे की वजह क्या है, है ना, चुप्पी की वजह वजह होती है, हर चुप्पी के वजह, हर साइलेंस के पीछे एक वजह होती है। और यहाँ पर ये वजह जो मुझे नजर आई है ना गाइज, वो ये है कि इनको लग रहा है कहीं ना कहीं आउटसाइडर की एनर्जी आती है तो आपको समझ लेना है कि इस इंसान की चाहत है कि आपके दिल के अंदर आए, इस इंसान की चाहत है कि आपको रिश्ते का ऑफर दे, इस इंसान की चाहत है कि ये फिर से आपको प्रपोज करे, ये फिर से दोबारा आपकी ज़िंदगी में आने की चाहत रखते हैं। आउटसाइडर का मतलब ये है। पर इनको यहाँ पर क्या लग रहा है कि आप अपने मन का जो दरवाज़ा है वो नहीं खोलोगे, आप इनको रिजेक्ट कर दोगे, आप इनको एक्सेप्ट नहीं करोगे, आप इनको जो है पहले जैसा आप इनका केयर नहीं करोगे, आप पहले जैसा इनके लिए जज्बात नहीं रखते, आप पहले की तरह इनको अब जो है प्यार नहीं करोगे। रिजेक्शन का डर कहीं ना कहीं इस इंसान को सता रहा है गाइज। वापस आने की चाहत है पर मंजूरी ना मिलने का डर है। मंजूरी कहाँ से? आपकी तरफ से गाइज, समझ रहे हो? तो खामोशी के पीछे की वजह जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी ज़िंदगी में ये अभी अपने आप को कैसा महसूस कर रहे हैं? आउटसाइडर जैसा, एक, एक, एक अजनबी के जैसा, है ना। इनको लग रहा है कि आप इनको एक अजनबी की तरह ट्रीट करोगे, आप इनको आप प्यार नहीं करोगे, आप इनको जानते नहीं हो। ऐसा डर कहीं ना कहीं इस इंसान को सता रहा है गाइज। आना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, पर देखिए यहाँ पर कितना बड़ा ताला लगा हुआ है, आप देख सकते हो खुद ही कितना बड़ा ताला लगा हुआ है। और इनको लग रहा है कि नहीं, चाबी कहाँ है मेरे पास? चाबी तो है ही नहीं कि मैं इनके मन के अंदर जा सकूं, इनको बता सकूं, इनको दिखा सकूं कि मैं अब भी जो है तुम्हारे लिए तड़प रहा हूँ, मैं अब भी जो है तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं अब भी तुम्हें महसूस करता हूँ। I am still feeling for you, I am still feeling love for you, I I still feeling absence, आपका जो एब्सेंस है वो फील कर रहे हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें ये इंसान एक्सप्रेस करना चाहते हैं गाइस, पर कर नहीं पा रहे। करेंगे कैसे, वक्त नहीं आया है, वक्त ही नहीं आया था। देखिए वक्त कैसे आएगा, डेथ का दो कार्ड, दो दो कार्ड बता रहा है कि आप दोनों के बीच में अभी एक्सप्रेस करने का, आपके पास वापस आने का ऊपर वाले ने इनको जो है अब आपके पास जाने का वक्त दिया ही नहीं है। सब्र करने के लिए कहा है, इंतजार करने के लिए कहा है, ताकि आपको आपका कर्मा, कर्मों का फल आपको दिया जा सके। तब तक ये इंसान अपनी चुप्पी नहीं तोड़ेगा। तो इंस्ट्रक्शंस नहीं मिल रहा, समझ रहे हो? इंस्ट्रक्शंस ऊपर वाले की तरफ से हरी झंडी मिलनी चाहिए, तभी जाकर ये इंसान व्यक्त करेगा, तभी जाकर you know divine timing पर ये इंसान एक्सप्रेस करेगा, तब जाकर वो उस दरवाजे की ताले को, ताले की चाबी को खोलेगा जो चाबी अभी ऊपर वाले के पास है। समझ गए, इस इंसान के पास नहीं है। आपको तो सजा मिलनी है गाइज, आपको सजा मिलनी है, इसी वजह से तो, वजह से ये इंसान आपको तड़पा रहा है। आपको सजा देने के लिए ही इस इंसान को वापस भेजा है ऊपर वाले ने आपकी जिंदगी में। देखिए पास्ट लाइफ कनेक्शन यहाँ पर जुड़ा हुआ नजर आता है, जन्मों जन्मों का नाता, चाहे वो सोलमेट हो, चाहे वो ट्विन फ्लेम हो, चाहे आपका कार्मिक कनेक्शन हो, इस इंसान से जुड़ा हुआ रिश्ता है। तो कैसे संभव होगा कि ये इतना पुराना रिश्ता इस तरीके से एक झटके में टूट जाए? नहीं, है ना। बच्चे गलती गलती करते हैं तो पेरेंट्स, हमारे माता पिता हमें सज़ा देते हैं गाइज। स्कूल में हम गलती करते हैं तो, तो टीचर सज़ा देता है। हम ऑफिस में काम करते हैं, हमसे कोई मिस्टेक होती है तो हमारा बॉस हमें सज़ा देता है। सज़ा तो एक ना एक इंसान को देना ही है किसी और के द्वारा। तो यहाँ पर आपको सज़ा मिल रही है ऊपर वाले के द्वारा, क्योंकि आपका कर्मा ठीक नहीं था, पास्ट लाइफ आपका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा है और भुगत रहे हो आप। और अब देखिए आपसे जुदा होकर आपके पर्सन भी यहाँ पर कितना ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं गाइज। आपको प्यार करता है ये इंसान, जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो आपके अलावा किसी और के बारे में सोच ही नहीं रहा, सोच ही नहीं पा रहा, सिर्फ आपके प्यार में डूबा है, सिर्फ आपको याद कर रहा है, आपके, आपके उस प्यार के एहसास के लिए तड़पता हुआ मैं इस इंसान को देख रही हूँ। ठीक है, इनको ये चाहते हैं कि गाइज इनको इनका प्यार वापस मिल जाए। देखिए this person really missing your love. मैं ये नहीं कह रही ना कि, <clears throat> कि किसी और चीज़ की चाहत है यहाँ पर, सिर्फ प्यार की चाहत ये इंसान ढूंढ रहा है, आप में ढूंढने की कोशिश कर रहा है। चाहता होगा शायद कि ना बिन बताए आप इनकी सारी बातें समझ लो, पर ऐसा संभव नहीं है, है ना। देखिए चुप्पी है पर बहुत अंदर से ठहरा हुआ है ये इंसान, बहुत सादगी में ये इंसान है, जल्दबाजी नहीं कर रहा, इंतज़ार कर रहा है कि कब जो है आपका और इनका फिर से रिकनेक्शन हो जाए, आप दोनों का रिकॉन्सिलेशन हो जाए, कब आप दोनों के बीच की ये दीवार गिरे, कब आप दोनों के बीच का ये जो ताला है वो खुले। ये इंसान इंतज़ार कर रहा है गाइज, आपके प्यार को वापस पाने का इंतज़ार कर रहा है। देखिए अब बाकी जो कार्ड्स आए हैं वो अभी प्रेजेंट सिचुएशन में नजर आया है कि डेथ के बाद यानी कि एंडिंग के बाद आप दोनों के बीच में ब्रेकअप है। यहाँ पर भी ये इंसान रेस्ट ले रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर भी ये इंसान जल्दबाजी में नहीं है, है ना, ये इंसान जल्दबाजी नहीं कर रहा। सोचने की एनर्जी, समझने की एनर्जी, अपने आप को थोड़ा वक्त देने की एनर्जी, है ना, कि थोड़ा सोच लूँ, थोड़ा वक्त ले लूँ, है ना, अब अभी जल्दबाजी करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये दिखा रहा है, ये एनर्जी दिखा रही है कि अभी आप दोनों के बीच में बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसी, ऐसे, ऐसा कनेक्शन है ना, ऐसा कनेक्शन था आप दोनों का जिसमें एक फुल स्टॉप लगा हुआ है, जिसमें एक पुनर्विराम लगा हुआ है, रुकी हुई है अभी आप दोनों की रिलेशनशिप, ब्रेकअप हुआ है आप दोनों का, बहुत बुरी तरीके से हो सकता है कि एंडिंग हुआ है आप दोनों का, एंडिंग को दिखा रहा है। तो ये एंडिंग रिलेशनशिप की एंडिंग बिल्कुल नहीं है पाइल नंबर टू, ये क्लियर हो जाओ। ये एंडिंग है कर्मा की एंडिंग, आपके कर्मा की एंडिंग के लिए ही ये रिलेशनशिप एंड हुआ है, ठीक है। समझना होगा आपको, आप, आपको सबसे पहले आपका कनेक्शन समझना होगा, ठीक है। तो आप अपने, अपने इस पोर्शन को गलत मत ठहराइए कि इन्होंने मेरे साथ क्यों किया, मे-, मेरी ज़िंदगी क्यों ख़राब की, मेरे साथ रिश्ता क्यों ख़त्म किया, मेरे साथ क्यों ब्रेकअप ले लिया, मेरे साथ डिवोर्स की बातें क्यों कर रहा है। इन्हें दोष मत दीजिए, दोष आपका है, आपके कर्मा का है, जिसे इन्हें पूरा करना है और करके निकला है ये इंसान, ठीक है। तो आप भुगत चुके हो, है ना। अब देखिए कर्मा कैसे काम करता है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ों की जो ये इंसान अभी महसूस कर रहा है। देखिए वजह क्या है, है ना, वजह क्या थी ब्रेकअप की, इस एंडिंग के पीछे की वजह क्या थी? घबराहट, डर, शक, है ना, रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस, प्रॉब्लम, ग्रहण, ये सारी चीज़ें उभर कर आई है आपके रिलेशनशिप में कि आपके रिलेशनशिप में एंडिंग की वजह कमिटमेंट नहीं मिलना। सीधा साधा जवाब है, सीधा साधा जवाब है कि कमिट नहीं, कमिटमेंट नहीं मिली, प्यार को एक नाम नहीं मिला, इस प्यार को एक नाम नहीं मिला, मैरिज नहीं मिली। मैरिज को लेकर ten of pentacles, ten of cups की दो एनर्जी निकल कर आई है। तो जब मैरिज को, जब रिश्ते को नाम नहीं मिलता तो रिश्ता क्या होता है, रिश्ते में ग्रहण लग जाता है, टूट जाता है, फासले आ जाते हैं, दीवारें आ जाती हैं, है ना। वही फासला मून की कार्ड से इस यहाँ पर जो है नजर आई है। कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी भी वजह बनी है इस ब्रेकअप के पीछे या एंडिंग की वजह से। तो महज ये सारी चीज़ें मैं इन, इन, इन चीज़ों को ना, इन प्रॉब्लम्स को मैं प्रॉब्लम्स मानती ही नहीं हूँ। जब ऐसे कार्ड्स आते हैं जहाँ पर कर्मा ने काम करना है, है ना, तो ये तो महज क्या है, इत्तेफाक कह लीजिए, वजह कह लीजिए, थर्ड पार्टी कमिटमेंट का नहीं मिल पाना, है ना, ये सब ये महज एक वजह है गाइज। ये वजह नहीं होती तो कुछ और वजह होती और आपका, आपका जो है एंडिंग हो ही जाता इस इंसान से। कर्मा कैसे काम करेगा वरना, है ना। तो अभी मैं देख पा रही हूँ कि थोड़ी सी घबराहट अभी भी है गाइज, खुलने में घबराहट हो रही है, एक्सप्रेस करने में घबराहट हो रही है, अभी भी कहीं ना कहीं डर है। डर बहुत सारी चीज़ों का है, है ना। कमिटमेंट को लेकर डर तो है ही, साथ में आपको लेकर भी डर है कि आपके द्वारा इनको वो मंजूरी मिलेगी या नहीं, आपके द्वारा एक्सेप्टेंस मिलेगी या नहीं, आप इनको एक्सेप्ट करोगे या नहीं। तो डर बहुत सारी चीज़ों का है। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या क्या होने वाला है गाइज, कैसे करेगा आपका कर्मा काम, है ना। क्या आपका रिलेशनशिप हमेशा ऐसे ही एंड में चला जाएगा, खत्म हो जाएगा, है ना। आप हमेशा इनसे जुदा ही हो जाओगे, आप दोनों के बीच में कभी ये रिश्ता बनेगा ही नहीं, सुलझेगा ही नहीं, आपको इनके साथ आपका ये टेन ऑफ कप्स मिलेगा या नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं। मुझे कहना है आपसे गाइज, स्टार का कार्ड यहाँ पर आया है, ये बत-, टावर देख लीजिए कितनी बुरी तरीके से बेदर्दी से रिश्ता टूटा है, खत्म हुआ है गाइज, मामूली अंदाज में रिश्ता नहीं टूटा है। तो स्टार यहाँ पर आया है। अब ये स्टार क्या बता रहा है कि आपके पर्सन जो अभी बहुत ज़्यादा पेन में है, बहुत ज़्यादा दर्द में है, तकलीफ में है, इस इंसान की चाहत है, इस इंसान की चाहत है कि विश इनकी फुलफिल हो जाए। कौन सा विश फुलफिल हो जाए, कौन सा सपना फुल फुलफिल हो जाए आपकी ज़िंदगी में वापस आने का। ये आउटसाइडर बनकर नहीं रहना चाहते आपकी ज़िंदगी में, ये इनसाइडर बनकर रहना चाहते हो। इनसाइडर समझते हो, ये अंदर आ, आना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं, है ना। तो इनसाइडर बनने की चाहत है, बनकर रह गए हैं आउटसाइडर। और इनसाइडर बनने के लिए ये इंसान विश कर रहा है, मन्नत कर रहा है, मैनिफेस्ट कर रहा है, दुआ कर रहा है, प्रेयर्स कर रहा है कि आप दोनों के बीच की सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाए और आपकी ज़िंदगी में इनको आने का एक मौका मिले। विशेष ये इंसान मांग रहा है बिकॉज आपकी एनर्जी भी यहाँ पर आई है। आपका प्यार पाने की विश मांग रहा है, आपकी ज़िंदगी में वापस आने की विश मांग रहा है, आपकी आपकी और इनकी ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम्स है उनसे उनसे जो है निजात, छुट्टी, छुटकारा मिलने की जो है ये इंसान विश कर रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें ये इंसान विश कर रहा है। देखिए यहाँ पर टावर ने भी बताया है कि ये चाहते हैं कि ये टूटा हुआ रिश्ता जुड़े वापस, ठीक है, पर ये इंसान बहुत डिलेज कर रहा है, बहुत डिलेज कर रहा है और इनकी गलती नहीं है, इनकी बिल्कुल भी गलती नहीं है। यहाँ पर डिलेज करवाया गया है, करवाया जा रहा है, ठीक है। अब ऐसा वक्त आ रहा है गाइस, अब तो जो भी जो भी कार्ड्स निकल कर आए हैं वो सारे यही बता रहे हैं कि फ्यूचर को लेकर कार्ड्स निकल कर आए हैं। देखिए गाइस, साइकिल है, ट्रांसफॉर्मेशन है, बदलाव है आप दोनों के रिलेशनशिप में। जैसे आप दोनों का रिश्ता खत्म हुआ है, ये एक सत्य था, वैसे ही आप दोनों का रिलेशनशिप फिर से स्टार्ट होगा, ये तो बिल्कुल थाउजेंड परसेंट गारंटी है गाइस, होकर ही रहेगा। कुछ लोगों का रिश्ता जिस बुरे अंदाज में टूटा है ना, उसी अंदाज में जो है ये फिर से उभर कर आएगा। देखिए रिबर्थ इस रिलेशनशिप का होना है, रिबर्थ होकर ही रहेगा आप दोनों के रिश्ते का। ये है आपका कर्मा जो आने वाले दिनों में आपको ब्लेसिंग मिलनी है ना। इतना दुख सहने के बाद, इतना कष्ट सहने के बाद अपने पार्टनर से अलग हो गए, अब जिससे सबसे ज़्यादा प्यार किया आपने, देखिए आपकी एनर्जी क्वीन ऑफ कप्स की निकल कर आई है, जिस इंसान से सबसे ज़्यादा प्यार किया उसी उसी को आपने खो दिया है। देखिए तो ये जो सहन शक्ति है ना, यहाँ पर जो सहने की चीज़ें नजर आई है ना, आपने कर्मा कर्मा पार करने के बाद, उसके बाद आपको एबंडेंस क्या मिलने वाला है, उसके बाद आपको ब्लेसिंग क्या मिलने वाली है, रीयूनियन होने वाला है गाइज।
रीबर्थ होने वाला है इस रिलेशनशिप का। आप और आपके पार्टनर फिर से एक होने वाले हो। डिवाइन टाइमिंग यहाँ पर आपके लिए लिखा जा चुका है, परफेक्ट टाइमिंग आपके लिए यहाँ पर लिखा जा चुका है। किस्मत जो है अब तक आपके खिलाफ थी, देखिए किस्मत अब तक आपके खिलाफ थी कि आपको आपका टेन ऑफ पेंटिकल्स नहीं मिल पाया, डेथ हो गया, सब कुछ मर गया, सब कुछ जुदा हो गया। अब देखिए यही डिवाइन टाइमिंग ऐसे घूम रहा है ना, आपके फेवर में घूम रहा है गाइज, आपको वो ब्लेसिंग देने के लिए घूम रहा है। परफेक्ट टाइमिंग, फ्यूचर यहाँ पर देख लीजिए आपका कितना खूबसूरत है। इस डिवाइन टाइमिंग के आते ही आपको मिल जाएगा इंसाफ का। इस देखिए जजमेंट की एनर्जी आई है, ये कार्ड बता रहा है फैसला अब आपके हक में है, न्याय अब आपके हक में है, रीयूनियन आपके हक में है, वापसी आपके हक में है, है ना। यहाँ पर जीत आपके हक में है, इस इंसान का आना आपके लिए तय है, ऊपर वाले का फैसला आपके हक में है, क्योंकि आपने जो है बहुत सहा है, बहुत बर्दाश्त किया है पास्ट लाइफ में, जो भी आपने किया है इस जन्म में, इस लाइफ में, इस अभी अभी जब आप रीडिंग देख रहे हो, आपने सब कुछ यहाँ पर उसे आपने पूर्ति कर दिया है गाइस। कर्मा आपका क्लीन हो चुका है, ठीक है। और जजमेंट यहाँ पर आपको मिल रहा है ऊपर वाले की तरफ से, यानी कि जो खोया है वो वापस आपको मिलना है। फैसला यहाँ पर ऊपर वाले ने कर दिया है। कैसा फैसला किया है, आप दोनों के फ्यूचर में क्या होने वाला है गाइस, तो सबसे पहले बता दो, टेन ऑफ कप्स और टेन ऑफ पेंटिकल्स यही है आप दोनों का फ्यूचर प्लान जो ऊपर वाले ने लिखा है guys. I am sorry to say, ये मैं, मैं नहीं बोल रही, ये मैं नहीं बोल रही। आज का जो रीडिंग है इसमें मेरी कुछ है, मेरा कुछ है ही, योगदान है ही नहीं। ऊपर वाले ने जो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, जो गाइडेंस दी है, जो लिखा है, वही मुझे बस आपको साफ साफ बता देना है। Ten of cups, ten of pentacles, ये हमेशा फ्यूचर की एनर्जी होती है गाइस, हमेशा, ठीक है। तो देखिए अब आपको अबंडेंस में क्या मिल रहा है, इस इंसान के साथ एक प्यारा परिवार मिल रहा है, इस इंसान के साथ हर चीज मिल रहा है जो आप दोनों ने मिलकर कभी प्लान बनाया होगा ना, घर का, गाड़ी का, बंगले का, साथ में मिलकर कैरियर का, है ना, अब्रॉड जाने का, ट्रैवलिंग करने का, घूमने का, फिरने का, ऐसे ज़िंदगी बिताएंगे, इतने बच्चे चाहिए, है ना, ऐसा घर होना चाहिए। ये प्लानिंग्स अगर आपने की थी कभी इस इंसान के साथ, तो देखिए वो सारी चीज़ें तो आपको मिल रही है। डबल टेन आया है गाइस, पाइल नंबर टू, ठीक है। इस इंसान के साथ आपका जिंदगी सुरक्षित है गाइस, इस इंसान के साथ आपकी जिंदगी बिल्कुल सुरक्षित है। ये है दर्द के बाद मिला हुआ ब्लेसिंग, ये होगा आपके लिए। इस इंसान को आना है गाइस आपकी जिंदगी में, डिवाइन टाइमिंग इनको लेकर आ रहा है ताकि आप दोनों की जिंदगी में कुछ चीज़ें बदल बदल कर आए, ठीक है। बदलाव यहाँ पर होगा आपके पर्सन में, आपके रिलेशनशिप में जितनी भी प्रॉब्लम्स है, खटास है, है ना, दूरी है, डिस्टेंस है, जो भी है गाइज, सब कुछ बदल जाएगा। अच्छे तरीके से एक नई बिगनिंग आप दोनों के बीच में होगी गाइज, समझ रहे हो। और इस इंसान की जो मैनिफेस्टेशन है वो भी पूरी होगी गाइज। और मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये इंसान क्या मांग रहा है, ये इंसान क्या चाहता है। ऑलरेडी मैंने आपको क्लियरली बता दिया है। ये इंसान आपके साथ ज़िंदगी चाहता है, ये इंसान आपके साथ लाइफ बिताना चाहता है, ये इंसान आपकी ज़िंदगी में दाखिल होना चाहता है। पाइल नंबर टू, They want to come back, ठीक है। तो ऊपर वाले को इस ताले को खोलने दो गाइज, ठीक है। वो खुलेगा, हंड्रेड परसेंट खुलेगा। डेथ आया है guys, with wheel of fortune आया है। कैसे हो सकता है कि ये ताला ना खुले? उन्होंने ही बंद किया है, ऊपर वाले ने ही आप दोनों के बीच का ये ताला बंद किया है, वही खोलेंगे इस चाबी को, इस ताले को अपने ही चाबी से खोलेंगे, ठीक है। तो आपको करना है यहाँ पर भरोसा। मैं, मैं बस आपसे ये कहूँगी कि भरोसा करो, खुशियाँ यहाँ पर आने में अब वक्त नहीं लगेगा गाइज, बिल्कुल वक्त नहीं लगेगा। देखिए यहाँ पर आज की रीडिंग में एक भी हर्मिट का कार्ड, टेम्परेंस की एनर्जी नहीं आई है निकलकर। यहाँ पर सिर्फ ये निकल कर आया है कि अच्छा समय अब आपका आ चुका है। उस समय के, के लिए जो है आपको पॉजिटिव रहना है, सोचना है, अच्छा रहना है, अच्छे से रहना है, पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है, गलत नहीं सोचना है गाइज, ठीक है। तो गाइज ये थी वो रीडिंग जहाँ पर मुझे साफ-साफ नजर आया है कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो वो इंसान सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोच रहे हैं और इस रिश्ते को कैसे आगे बढ़ाना है, इस रिश्ते में वापस कैसे आ सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में सोच रहा है। और आपके बिना ये इंसान बहुत ज़्यादा अपने आप को मायूस महसूस कर रहा है, अकेला महसूस कर रहा है और आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आना चाहता है, पर ये इंसान भी वक्त का इंतज़ार कर रहा है, ठीक है। तो गाइज आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई है। इतना कहते हुए गाइज अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।